हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। आज हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं Electrostatics, जो 8 नंबर का चैप्टर है, उसमें हम लोग 3 नंबर का लेक्चर देख रहे हैं। इसमें हम लोग electric potential and potential energy, इसके जो मिसकंसेप्शन बहुत बच्चे के दिमाग में जो होते हैं उसको क्लियर करने की हम लोग धीमे धीमे कोशिश करते रहेंगे। पहले तो हम लोगों को ज्यादा समझ में नहीं आएगा, लेकिन जैसे जैसे लेक्चर आगे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपके अंदर बिल्कुल एक एनर्जी आएगी, बिल्कुल एक कॉन्सेप्ट क्लियर होने के लिए आपका दिमाग यहाँ पे तैयार रहेगा। तो चलो बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे electric potential and potential energy. ठीक है, तो सबसे पहले कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश जारी रखेंगे हम लोग। यहाँ पे Potential Energy कोई सिस्टम की कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है, कैसे होगी, क्या होगी, धीमे धीमे बात करने वाले। अब देखो, सिंपल सी बात है कि मैंने एक पॉजिटिव क्यू चार्ज लिया यहाँ पे, जो कि वो पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। और ये ना Potential Energy कोई कॉन्फ़िगरेशन उसके पोजीशन के ऊपर डिसाइड होती है भैया, क्या उसके पोजीशन के ऊपर, कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर तैयार होती है। कैसे होती है, क्या होती है, कैसे नहीं है, बात करने वाले हैं, रिलेटिव पोजीशन के ऊपर डिपेंड होती है और उसके लिए करना पड़ता है वर्क डन। जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे ए पोजीशन पे यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज लिया है मैंने, ठीक है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज कहता है, जिसका चार्ज हो हमारे पास यूनिट पॉजिटिव चार्ज मतलब 1 कूलम है ना, उसको यूनिट पॉजिटिव चार्ज कहते हैं। जैसे कि लेने के बाद आपको पता है कि ये इसके ऊपर कोई फील्ड नहीं लगा रहा, मतलब यही इलेक्ट्रिक फील्ड इसके ऊपर अप्लाई करने वाला है, एक मानना पड़ेगा यहाँ पे, वो भी लगाता होगा भैया, ऐसे थोड़ी चुपचाप बैठने वाले। आप लोगों को एक पता होना चाहिए कि इसकी अगर मैंने पोजीशन चेंज की तो 100% वर्क होने वाला है, और वर्क होने से वो वर्क स्टोर होगा in the form of potential energy. जैसे कि ग्रेविटेशन चैप्टर में मैंने बोला था, एक मार्कर को फेंक रहा हूं ऐसे ऊपर, तो वर्क हो रहा है, और ये वर्क किसमें, Potential Energy में स्टोर होता है। वैसे ही इस चीजों में कुछ काम करना पड़ेगा हम लोगों को, समझ में आ रहा है कुछ? मतलब ये आप लोगों को पता है कि दोनों चार्ज मैंने पॉजिटिव लिए हैं और पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज रहे, जैसे कि ये पॉजिटिव चार्ज है मेरे पास और दूसरा पॉजिटिव चार्ज, 100% एक दूसरे को रिपेल करेंगे। नेगेटिव चार्ज रहा, यहां एक नेगेटिव चार्ज रहा तो भी रिपल्शन होगा, क्योंकि लाइक चार्जेस क्या करती है भैया, रिपल्सिव फोर्स करती है। अगर यहाँ पे पॉजिटिव और ये के निगेटिव हो तो श्योर इसका अट्रैक्शन होगा। हाँ sir, boys boys girls girls repulsion हमेशा झगड़ा, लेकिन एक बॉयज और गर्ल्स रहा तो उनका तो पता है आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे होगा अट्रैक्शन, यहाँ पे क्या होगा? अट्रैक्शन, यहाँ पे रिपल्शन होगा, श्योर है। तो कहानी कुछ यहाँ पे भी लागू होगी, दो चार्जेस है और दोनों पॉजिटिव भैया, तो पॉजिटिव होने से कारण यहाँ पे रिपल्शन होगा और जो फोर्स होता है कौन सा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, रिपल्शन फोर्स है। देखो ना इधर डायरेक्शन समझ में आ रहा है ना, देखो ये भी फोर्स यहाँ हो था, ये भी कूलम्स लॉ तो पढ़ा होगा ना, ये चार्ज अगर यहाँ पे फोर्स पूछा तो ये है और यहाँ का फोर्स ही है ऐसे ऐसे, ठीक है ना, यहाँ पे रिपल्सिव वाला फोर्स है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे कुछ वर्क करना है और वर्क करना है तो मैं इस चार्ज को, क्योंकि मुझे Potential Energy चेंज करनी है, क्या करना है, Potential Energy को चेंज करना है, Potential Energy पढ़नी है, तो भैया मैं इसको ऐसे लेके आऊं कुछ ही दूरी पे, यहां पे एक्चुअली बहुत कम डिस्टेंस होता है, मैं ज्यादा पकड़ रहा हूं, ठीक है, और वो डिस्टेंस होगा समझो मेरे लिए डीआर, इतना छोटे डिस्टेंस पे मैंने इसको लेके आया। आपको पता है ये ऑलरेडी रिपल्शन कर रहा है और मैं क्योंकि ये पॉजिटिव पॉजिटिव ना तो रिपल्शन हो रहा था, मैंने इसको पकड़ के ऐसा जूम वर्क किया, ऐसा जूम लेके आया हूं यहां तक। तो आपको पता लगा यार कि मुझे वर्क करना पड़ रहा है क्योंकि इसको लेके आना है, ये तो मुझे रिपल्शन कर रहा है, तो भी ऐसे मैं इसको पुशअप कराऊं जूम, जैसे कि स्प्रिंग होती है ना, स्प्रिंग को दबाओ, देखो दबाने से क्या होगा पता है ना आप लोगों को, वो वर्क होता है। वैसे यहां पे वर्क कर रहा हूं मैं, क्या कर रहा हूं, वर्क कर रहा हूं, और इसी के कारण work in the form of Potential Energy में स्टोर हो रहा है। Work in the form of the increase, यहां पे Potential Energy बढ़ेगी, यहां से और यहां लेके आऊं, यहां लेके आऊं तो और Potential Energy बढ़ेगी, और लेके आऊं तो और Potential Energy बढ़ेगी। क्यों भैया? क्योंकि वर्क जितना ज्यादा करोगे, देखो यहां पे 5 जूल हो रहा है तो Potential Energy में स्टोर होगा ये, तो Potential Energy आपको 5 जूल मिली है। दोबारा यहां से यहां तक और 5 किया, मतलब आप 10 हो गए, ये 5, ये 5 हो गया, 10 जूल है ना, और कर रहा हूं तो और Potential Energy 15 होगी जूल। मतलब जैसे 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 मैं इसको पुशअप करते रहूंगा इधर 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 इधर, वैसे वर्क कर रहा हूं और इस वर्क का मैं इंक्रीज इन Potential Energy कर रहा हूं। क्यों इंक्रीज कर रहा हूं ये बात समझ में आ रही है? क्योंकि वर्क जितना ज्यादा उतना Potential Energy ज्यादा हो रही है। तो इसीलिए work done against the electrostatic force, work done against, ठीक है, against electrostatics force is equal to increase in, ठीक है, Potential Energy लिख सकता हूं। Work done against the electrostatic force is equal to the increase हो रही है Potential Energy. तो वर्क क्या होगा? तो वर्क होता है भैया फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मैं आर मान रहा हूं, बात समझ में आ रही है? ओके, डिस्टेंस कितना मान रहा हूं? आर। और ये वेक्टर क्वांटिटी है, देखो ना फोर्स का डायरेक्शन है इधर और मैं लेके आ रहा हूं इधर, इसको देखो अरे charge positive positive repulsion, repulsion से फोर्स इधर, मैं डिस्प्लेसमेंट कर रहा हूं इधर अपोजिट, समझ में आ रहा है? और ये दोनों वेक्टर क्वांटिटी क्यों है? डायरेक्शन इसलिए। तो यहां पे वर्क के जगह पे डाल सकता हूं F vector dot D R, F vector dot D R vector is equal to change in potential energy, change in potential energy, क्योंकि इंक्रीज हो रही है, जैसे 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 मैं इसको वर्क करूं यहां लेके आऊं, वर्क बढ़ रहा और वर्क करना पड़ा है, क्योंकि भैया फोर्स इधर ज्यादा है, इधर इधर गए तो कम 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 है, तो यहां पे वर्क करने में ज्यादा कम वर्क किया तो भी डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, यहां पे ज्यादा वर्क करने के बाद भी कम डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, क्योंकि भैया फोर्स ज्यादा है, यहां फोर्स ज्यादा है, कम हो रहा है, फोर्स इधर कम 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 कम, इधर जैसे जैसे जाओगे वैसे फोर्स कम होगा। ये बात समझ में आ गई, work against electrostatic force, electrostatic force के अगेंस्ट में करना है, अगेंस्ट समझते हो ना, फोर्स कहां है इधर, मैं वर्क कहां कर रहा हूं उसके अगेंस्ट कर रहा हूं, उसके अपोज में कर रहा हूं, तब क्या होगा, तब इंक्रीज इन Potential Energy होगी। क्यों हो रही है समझ में आ रहा है? वर्क जितना ज्यादा उतना Potential Energy ज्यादा हो रही। अगर मैंने इसके इधर करता तो डिक्रीज होती भैया Potential Energy, समझे ना? हाँ, ये बात इंपॉर्टेंस है। तो हम लोग क्या करेंगे भैया, अभी एक्सप्रेशन फॉर Potential Energy पढ़ेंगे। ये बात समझ में आ गई? Like charges repulsion, unlike charges attraction. हाँ सर वो तो पता है हम लोगों को, बचपन से पढ़ते आ रहे, तो नया है कुछ है तो बता दो। चलो हम लोग अभी काम करते हैं, एक डायग्राम ड्रॉ करते हैं और इस डायग्राम के थ्रू हम लोग आप लोगों को Potential Energy का एक्सप्रेशन बताएंगे। क्या एक्सप्रेशन फॉर Potential Energy. अब Potential Energy का एक्सप्रेशन हम लोगों को अच्छी तरह से पढ़ना है, उसका इक्वेशन निकालेंगे भैया, बहुत मजा आने वाला है। देखो पॉजिटिव चार्ज है, हाँ सर पॉजिटिव चार्ज ओ पॉइंट पे है। चलो यहां से एक पॉइंट ले लिया मैंने बी पॉइंट, जिसकी दूरी है are to मानी है तो are to, आपके बुक्स के हिसाब से पढ़ाऊंगा, कोई टेंशन नहीं, ठीक है, are to मानी है। चलो कोई चार्ज था यहां पे ए जगह पे, ए जगह पे कोई चार्ज था, उसको यूनिट पॉजिटिव चार्ज, जिसका चार्ज का माप कितना होता है वन कूलम। आ, मुझे लेके आना है भैया यहां तक, इसको यहां तक। और आपको पता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का डायरेक्शन ये होगा, ये भैया पॉजिटिव पॉजिटिव रिपल्शन अभी तो पता है। मैंने क्या किया, यहां से यहां लेके आना है, ये दूरी है एक्चुअली दूर है थोड़ा, ठीक है, तो पॉसिबल नहीं होगा। मैं क्या करता हूं, छोटा डिस्प्लेसमेंट करूंगा जो कि यहां तक लेके आया हूं, कहां तक, यहां तक, ठीक है, यहां से यहां तक। ये जो दूरी है भैया ए की, उसको आर वन का है आपके बुक्स में, और जो छोटी दूरी है उसको डी आर का है, उसको क्या कहा है ये डी आर, ये छोटा डिस्टेंस।
बात समझ में आई? मुझे ए से बी तक लेके आना है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं भैया, कोई भी चीज या बोर्ड की पूरी पढ़ाई कर रहे हैं तो बोर्ड का एक टुकड़ा लेते हैं, उसकी पढ़ाई करते हैं, बाद में उसको इंटीग्रेशन में डालते हैं। समझे क्या मतलब? छोटा डिस्प्लेसमेंट वर्क, इससे भी छोटा, बहुत छोटा, मतलब ए से यहां से यहां इतना ही डिस्प्लेसमेंट करते हैं, बहुत छोटा करते हैं। मैं तो दिखा रहा हूं बड़ा भैया आप लोगों को, आपको समझने के लिए इतना बड़ा निकाल रहा हूं, इतना बड़ा निकालने की भी जरूरत नहीं है। मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। इस चार्ज को मुझे ए से बी तक लेके आना है तो उसमें कितना वर्क करना पड़ेगा, और ये वर्क होगा in the form of potential energy में स्टोर। अब इसके ऊपर जो फोर्स लग रहा है ये अपोजिट लग रहा है। कैसे लग रहा है भैया? अपोजिट लग रहा है। क्यों? क्योंकि भैया पॉजिटिव पॉजिटिव रिपल्शन होने वाला है। तो इसके हिसाब से अगर हम लोगों ने देखा है कि यहां पे इस चार्ज क्यू नॉट चार्ज को मैं कर रहा हूं डीआर इतना डिस्प्लेसमेंट। तो आप लोगों को जैसे कि अभी अभी फार्मूला लिख के दिया है मैंने, तो यहां पे Potential Energy में स्टोर हो रहा है। देखो ना, यहां से यहां लेके आऊं तो वर्क कर रहा हूं ऐसे, क्योंकि भैया जैसे स्प्रिंग को दबाते ना ऐसे, वैसे वर्क कर रहा हूं। जैसे वर्क किया वैसे Potential Energy में स्टोर होगा, वो चेंज इन Potential Energy होगी वेरी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट के लिए। तो मैंने बोला ये फोर्स लग रहा भैया इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, सही है। ये वेक्टर क्यों है? क्योंकि भैया इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ना ये तो, क्योंकि इसके ऊपर ये तो रिपेल कर रहा है। देखो मैं इसको दबाना चाहता हूं लेकिन ये रिपेल करना चाहता है, पॉजिटिव पॉजिटिव, और Potential Energy और जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो डीआर इतना है। सही बात है भैया, कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। ये वेक्टर फॉर्म में था, अगर मैं इसको स्केलर फॉर्म में लिखी तो minus D E dot D R. Sir minus क्यों आ रहा है भैया? मुझे बताओ, मेरा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पॉजिटिव चार्ज है, ये ये भी पॉजिटिव है, क्या हो रहा है? रिपल्शन हो रहा है, रिपल्शन हो रहा है। और मैं डिस्प्लेसमेंट इधर देखो, फोर्स इधर है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इधर है, और मैं डिस्प्लेसमेंट इधर कर रहा हूं, इधर इधर, समझे? दोनों अपोजिट डायरेक्शन में। बात समझ में आ रही है ना? क्योंकि मैं अगेंस्ट फोर्स वर्क डन कर रहा हूं तो इसलिए माइनस साइंस लिखिए। यहां पे माइनस साइंस, ये वेक्टर फॉर्म में है, ये स्केलर फॉर्म में लिखने से आप लोग लिख सकते हैं यहां पे माइनस, ठीक है। क्यों माइनस लिखा है आप लोगों को समझ में आना चाहिए। यहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है इधर, मैं वर्क कर रहा हूं इधर, समझे? तो इसलिए माइनस साइंस आया, बाकी कुछ नहीं भैया। तो यहां पे हम लोगों को वेरी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। मुझे ऐसे स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, छोटा यहां से यहां, बाद में यहां से यहां, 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 ऐसा करते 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 ए से बी तक लाना है।
बात समझ में आ रही? तो यहाँ पे उसकी जो Potential Energy है वो चेंज होगी, चेंज हो रही, बढ़ते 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 बढ़ रही। तो इसको मैं इंटीग्रेशन में डाल सकता हूँ du, और कहाँ से कहाँ, तो आप लोग लिख सकते हैं आर वन से आर टू तक। कहाँ से कहाँ भैया, आर वन से आर टू तक, मतलब इतने डिस्टेंस लेके आ रहे। देखो ना, ये यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस लेके आ रहा हूँ मैं। अच्छी बात है सर, बहुत बढ़िया। चलो, तो इसकी जो वैल्यू है इंटीग्रेशन में डालेंगे R one R two minus F E dot D R, समझे? एफ ई कौन है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है भैया, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इन वेक्टर फॉर्म में रखोगे तो, मैं मैग्नीट्यूड के नहीं वेक्टर फॉर्म समझते हो ना, तो इसका फार्मूला हमने कूलम्स लॉ में देखा था one by four pi epsilon naught Q, ये क्यू छोटा charge Q one Q two divide by दूरी, दूरी कितनी है आर स्क्वायर, ठीक है, समझे? और यहाँ पे आर वेक्टर रखोगे तो माइनस साइन रखो, आर वेक्टर रखा तो हम लोग माइनस साइन में रख सकते हैं। कोई शक है भैया? समझ में आ रहा है? माइनस साइन क्यों आ रही है? क्योंकि भैया ये फोर्स है रिपल्शन। देखो ग्रेविटेशन फोर्स एक ही होता है, अट्रैक्टिव वाला फोर्स होता है, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कूलम्स लॉ, गलती से कभी नाम सुना है, पहले लेक्चर में जाके देखो भैया, तो वो जो है attraction as well as repulsion वाला फोर्स है, तो ये रिपल्शन फोर्स होने से कारण माइनस साइन आ गई, समझे भैया? अगर इसका मैग्नीट्यूड के फॉर्म में मैं लिखूं तो मैं लिख सकता हूँ इसको प्लस में, हम लोग प्लस वाला ही फार्मूला मैग्नीट्यूड के फॉर्म में रख सकता हूँ। अच्छी बात है सर, ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया। करना क्या है, तो आप लोगों को यहाँ पे ये जो है ये डायरेक्शन दिखा रहा है, देखो डायरेक्शन, ये चार्ज नहीं किया, डायरेक्शन दिखा रहा है, जूम, जूम, ऐसे कर रहा है, बोले ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे है ना। तो ये रिपल्सिव वाला फोर्स है, ये direction R is a unit vector, लिखे तो लाख लाख सकता है भैया, आर इज अ ये यूनिट वेक्टर है। अगर मैं इसको हटा दूँ तो साइन भी हट जाएगी। चलो, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि फार्मूला पुटअप करना चाहिए आप, क्योंकि change in potential energy is equal to R one to R two. यहाँ पे इसकी साइन नहीं रख रहा हूँ मैं, ये मैग्नीट्यूड फॉर्म में रख रहा हूँ, आर को हटाने वाला हूँ। आपकी बुक्स में लिखा है लेकिन नहीं लिखना चाहिए था। देखो यहाँ पे ये माइनस साइन से, ये माइनस साइन नहीं है, ठीक है। इसकी वैल्यू है भैया one by four pi epsilon naught Q Q naught divide by R square. इस आर को हटा रहा हूँ मैं, डी आर। ये आर कहा गया, क्योंकि इसका डायरेक्शन गया तो आर भी गया। कोई शक है? मेरे ख्याल से ये सभी बातें सभी बच्चों को आना चाहिए। इस R is the unit vector को मत रखो ताकि कंफ्यूजन ना हो जाए।
चलो तो यहां पे आर वन, एक काम करते हैं यार, कांस्टेंट निकाल सकते हैं। देखो one by four pi epsilon naught constant है, माइनस रख दो यहां पे, क्यू और ये क्यू भी कांस्टेंट है, बचा क्या आर वन आर टू, ये वेरिएबल है कि नहीं? अरे ये वेरिएबल भैया, ये जो आर है ना वेरिएबल है, देखो ना ये ये देखो बढ़ा रहा हो आर बढ़ा रहा बढ़ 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 बढ़, ये आर को हम लोग वेरिएबल मान रहे हैं। और one by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten raise to nine, पता होना चाहिए आपको, है ना। चार्ज यूनिट पॉजिटिव चार्ज है वन कूलम से, ये भी चार्ज फिक्स है हमारा, ठीक है। लगे तो क्यू नॉट लिखना है तो क्यू नॉट लिख सकते हो, अच्छी बात है सर। और बताओ सबको इंटीग्रेशन आता है? तो minus one by four pi epsilon naught Q Q naught, इसका इंटीग्रेशन का जिन लोगों को फार्मूला x इंटू डी एक्स रहा तो x n plus one divide by n plus one formula याद है। तो इसका इंटीग्रेशन करने के लिए हम लोगों को एक काम करना पड़ेगा, इसको ऊपर लेके जाएंगे माइनस टू आर। चलो इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आर माइनस, देखो तो यहां पे आर एन कौन है minus two plus one divide by minus two plus one, क्या हो रहा है R minus one minus one, समझे? ऑल इज वेल है भैया, बढ़ना आगे। चलो तो change in potential energy minus one by four pi epsilon naught Q Q naught, यहां पे ध्यान देना है भैया, इसका जो इंटीग्रेशन मुझे जो मिल रहा है उसके हिसाब से माइनस, यहां पे माइनस लिख दूं, ये आर माइनस वन वन, ये माइनस ये है, हाँ ठीक है, और ये है भैया लोअर लिमिट और ये है हायर लिमिट, पता है ना, लोअर लिमिट और हायर लिमिट। ये माइनस ये माइनस क्या होगा, प्लस होगा भैया, तो ये मिलेगा इक्वेशन। और इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं, क्या एलिजिबल हूं भैया मैं? बात समझ में आ रही है? माइनस का गया, minus minus plus one by four pi epsilon naught Q Q naught, और ये वन बाय आर क्यों भैया, किसी का पावर माइनस वन है तो वो वन बाय आर लिख सकते हैं ना, कोई शक है? ओके चलो आगे बढ़ना है। चलो change in potential energy one by four pi epsilon naught Q Q naught, यहां पे हायर देखो लिमिट माइनस करते लोअर लिमिट, बात समझ में आ रही है? इसको पुटअप कैसे करते हैं पता है ना, इसकी वैल्यू एक बार ये और ये, लेकिन माइनस करते हुए ये चेंज इन Potential Energy का फार्मूला मुझे यहां पे प्राप्त हो चुका है। मतलब ये चेंज इन वर्क डन है, चेंज इन Potential मतलब चेंज इन वर्क डन है। फार्मूला मिल रहा है one by four pi epsilon naught Q Q naught bracket में one by R two minus one by R one. This is the change in potential energy. किसी ने पूछा चेंज इन Potential Energy, ये ओरिजिनलिटी में फार्मूला है। लेकिन भैया, लेकिन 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 हम लोगों को किसी पॉइंट पे Potential Energy निकालना, आई विल रिपीट, किसी पॉइंट पे Potential Energy निकालनी है तो कैसे निकालिए बी पॉइंट की Potential Energy? तो किसी चार्ज को इन्फिनाइट पे रखो। क्यों सर? क्योंकि भैया किसी पॉइंट पे इन्फिनाइट पे, किसी चार्ज को इन्फिनाइट पे रखने से एक फायदा क्या होता है पता है कि वहां पे पोटेंशियल हम लोग जीरो मानते हैं। आर्बिट्री है ये, ये कोई फिक्स नहीं है, आर्बिट्री वाली चीजें चलो ये भैया, ये सभी चीजें आर्बिट्री वैल्यू है। मतलब मैं ये बता रहा हूं कि किसी चार्ज को अगर हम लोगों ने इन्फिनाइट पे रखा, जैसे कि इस पे, इस बी पॉइंट पे लेके आना है, इस पॉइंट का पोटेंशियल निकालना है, तो ए पॉइंट को हमने माना है कि r is equal to infinity. क्या माना है? R is equal to the infinity. तो ये जो पॉइंट है ये चार्ज के लिए ये है, तो ये r बनेगा, मतलब यहां पे R2 को r और यहां पे जो r है इसको इन्फिनाइट पे मान रहे, इन्फिनाइट से लेके आओ तब इसकी Potential Energy हम लोग निकाल सकते हैं। ठीक है, किसी पॉइंट से, मतलब कौन सा, तो आप एक पॉइंट इन्फिनाइट पे मानो और उसको धीमे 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 लेके आओ भैया। उसकी एक बात बहुत इंपॉर्टेंस है, इसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं कर सकते हम लोग, जीरो, मतलब इसकी वी कांस्टेंट है। वी कैसे कांस्टेंट रखना है, ऐसे धीमे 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 लेके आना है, मतलब उसकी एनर्जी भी चेंज करनी नहीं है। मतलब भैया इसी फार्मूले को मैं मॉडिफाई करके चेंज इन Potential Energy लिख सकता हूं। भैया चेंज इन वर्क डन मतलब ही change in Potential Energy, one by four pi epsilon naught, यहां पे Q, Q naught, R two की वैल्यू आर रखनी है, माइनस आर वन की वैल्यू इंफिनिटी रखनी है। वन बाई इंफिनिटी होता भैया जीरो, काम से गया। तो चेंज इन Potential Energy किसी पॉइंट पे निकालनी है तो मिल रही है मुझे Q, Q naught by R. This is the Potential Energy. क्या ये Potential Energy है कोई पॉइंट की? नोट डाउन कर रहे हैं भैया, बात समझ में आ रही है क्या क्या किया मैंने? ठीक है, चेंज इन पोटेंशियल मतलब वर्क डन है, माइनस साइन क्यों है पता है। तो हम लोगों को छोटे छोटे डिस्टेंस के लिए निकाल रहे थे, बाद में हमने सबको इकट्ठा करना है, ए से बी तक लाना है। जैसे मानो तो यहाँ पे ए से बी, तो ये तो इन्फिनाइट पे मानेंगे ये फार्मूला निकालने के लिए, तो छोटे छोटे डिस्टेंस के लिए निकालने हैं हम लोगों को, इसलिए इंटीग्रेशन कर दिया, तो फार्मूला डाला इसका। लेकिन कूलम्ब्स लॉ पता है one by four pi epsilon Q one Q two divide by R square. ये कौन है? यूनिट वेक्टर है। बस यूनिट वेक्टर को हमने काट दिया तो इसको मैग्नीट्यूड प्लस होगा। देखो ये प्लस, ये माइनस कहां से भैया? ये यहां से है। बाद में हमने कांस्टेंट बाहर निकाले, इंटीग्रेशन कर दिया, इंटीग्रेशन ये मिला है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया भैया।
आर इनवर्स मतलब वन बाय आर होता है, और वैल्यू पुटअप की तो ये फार्मूला मिला। मतलब एक पॉइंट को कहां से ला रहे हैं हम उस चार्ज को, इन्फिनाइट से एक पॉइंट पहले क्या ले, तो कोई पॉइंट की Potential Energy मिल रही है हमको one by four pi epsilon naught Q by Q naught by R. समझे? कोई टेंशन है भैया? मिल रहा है सबको सब कुछ, बढ़ना आगे, नोट डाउन करे चलो। उसके बाद में हम लोग यूनिट ऑफ Potential Energy देखेंगे। देखो भैया, दुनिया में कोई भी एनर्जी हो तब उसका यूनिट जूल होता है। क्या होता है? कोई भी एनर्जी, कोई भी, फिर वो काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, Potential Energy हो सकती है, work in the form of Potential Energy, heat energy, दुनिया की, हाँ उसको कन्वर्ट कर सकते हैं कैलोरीज, जूल्स, अमका डमका जो भी है, ठीक है। तो एनर्जी दुनिया की कोई भी हो तो उसका यूनिट जो होता है ऐसा यूनिट जूल। दुनिया में कोई भी एनर्जी हो इसका यूनिट होता है जूल, ठीक है सर। लेकिन अगर देखा जाए, देखा जाए तो Potential Energy का फार्मूला अगर आप लोगों ने ग्रेविटेशन चैप्टर पढ़ा हो तो potential into mass of electron, sorry mass of charge, mass of body, ऐसे पढ़ा था। इसमें potential energy is equal to potential, हाँ मास इनटू सैटेलाइट, हाँ मास ऑफ सैटेलाइट, ऐसा पढ़ा था हम लोगों ने। यहाँ पे हम लोग यहाँ पे चार्ज के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो पोटेंशियल इनटू पॉजिटिव चार्ज, जो भी चार्ज मान रहे हो। अब यूनिट पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता भैया वन कूलम, कोई टेंशन नहीं। तो पोटेंशियल कितना, वन वोल्ट, तब वन जूल इतनी एनर्जी मिलेगी। बस इसी चीज को तो उन्होंने एक्सप्लेन किया यार कि one coulomb charge through potential difference one volt is called as the one joule. क्या बोला है? वन जूल। इसका एक अनदर यूनिट है भैया, अनदर यूनिट। जैसा आपका नाम होता है ना श्याम, दूसरा नाम है पिंटू, चिंकी, मिंकी, जो भी <laughs> ऐसे नाम रखा अनदर। इसका दूसरा एक यूनिट है भैया इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या नाम है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। Electron volt is another unit. अच्छी बात है सर, इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या है समझा दो थोड़ा सा। इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन बता रहे, ठीक है। ये चेंज करता है काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये चेंज करता है kinetic energy of electron while crossing the two point, maintain the potential difference. Two point का पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करने में जो काइनेटिक एनर्जी होती है, क्या होती है? Kinetic energy of electron crossing the two point, मतलब एक पॉइंट है ये, एक पॉइंट है ए, ये ए बी। तो ये जो काइनेटिक एनर्जी लगेगी यहां से यहां जाएगा भैया, तो काइनेटिक एनर्जी लगेगी नहीं आप लोगों को, मतलब चेंजिंग जो kinetic energy of electron while crossing the two points, दो पॉइंट में क्रॉसिंग होने में जो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होती है इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिनते हैं। किसमें? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। Change in kinetic energy crossing the two point, यहां पे ए से बी जाने में जो काइनेटिक एनर्जी जो चेंज होगी इसी को हमने इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिना है, बस बाकी दूसरा कुछ नहीं है, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस जो लगता है वो वन वोल्ट लगेगा इस क्रॉसिंग द पॉइंट में, तब उसको काइनेटिक एनर्जी जो भी बोलना है बोल लो, ठीक है, ज्यादा मैं बोलूंगा नहीं। देखो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी ए से बी जाने में, और इसका पोटेंशियल डिफरेंस तब वन वोल्ट होगा। देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब चार्ज जा रहा है, देखो इलेक्ट्रॉन मतलब भैया चार्ज जा रहा है, ये पॉजिटिव चार्ज है, ये यहां से यहां जा रहा है, तो ये यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, और इसके लिए जो पोटेंशियल डिफरेंस जो दिया है हम लोगों को वो है वन वोल्ट। तब ये जो काइनेटिक एनर्जी इसमें जो चेंज होगी इसमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिनी जाएगी। आई विल रिपीट, क्या बोल रहा हूं, यहां से यहां जाने में जो काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है वो यूनिट पॉजिटिव चार्ज ए से बी जाने में जो पोटेंशियल डिफरेंस खर्च हो रहा है मेरा वन वोल्ट है ना, उसके कारण जो चेंज होने वाली जो एनर्जी वो काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गिनी जाती है। अच्छा, और कुछ यूनिट दिए हैं आपके इसमें। इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब क्या? इलेक्ट्रॉन मतलब या चार्ज, और चार्ज में जो चार्ज होता है ये होता है पॉजिटिव चार्ज, पता है ना, 1.6 point six into ten to minus nineteen coulomb. तो इसको लिखा जा सकता है 1.6 point six into ten to minus nineteen, और ये हो गया जूल में भैया। मतलब कभी आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दे दी, जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी ने कहा सर 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, क्या करोगे 2.5 जूल में करना है तो 1.6 point six into ten to minus nineteen joule, हो गया खत्म किस्सा। बात समझ में आ रही है? वैसे हम लोग अनदर यूनिट आपके बुक्स के हिसाब से जो दिए वाले हैं वो है one milli electron volt, one milli electron volt, one देखो मिली, मिली मतलब ten to minus three, charge E है, ई की वैल्यू हमने बताई कि 1.6 into ten to minus nineteen और ये जूल हो गया। बात समझ में आ रही है? एम मतलब ten to minus three, समझे, 1 into ten to minus three, electron मतलब 1.6 into ten to minus nineteen joule. तो इसको लिखा जाए तो 1.6 ये हो गए 19 और ये माइनस बाईस जूल, समझे। आपके बुक्स में नहीं है, माइक्रो इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोला तो ten raise to minus six micro, electron 1.6 into ten raise to minus nineteen joule कितना होगा 25 ना, 1.6 into ten raise to minus twenty five joule. Nano दे सकते हैं, 1 nano electron volt, 1 pico electron volt, femto भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये होगा ten raise to minus nine, one point six into ten raise to minus nineteen joule. देखो नैनो माइनस नहीं, ये तो ये हो गया भैया आपका one point six twenty eight joule. यहाँ पे पीको मतलब माइनस बारह, ये one point six into ten raise to minus nineteen, minus बारह, ये one point six as it is, ठीक है ना। तो ये कितने हो गए भैया थर्टी वन ना, अरे ये हो गया ना 31 जूल, समझे। वैसे हो सकता है कि 1 kilo electron volt, kilo ten raise to three भैया, किलो मतलब ये 1.6 point six into ten raise to minus nineteen. अब ये माइनस नाइनटीन और ये 3 है तो क्या होगा, इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा, तो 3 गए भैया तो माइनस सोलह रहते हैं, ठीक है ना। हो सकता है कि mega electron volt, giga electron volt, यहां पे टेरा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, नाम तो सुना ना, किलोबाइट, एमबी, जीबी, नाम तो सुना है, टेराबाइट मेमोरी कार्ड होता है ना आजकल। तो इसको कैसे लिखोगे, ten raise to six into one point six into ten raise to minus nineteen, six गए तो तेरह रहते ना, तेरह भैया माइनस तेरह जूल। तो गीगा मतलब ten raise to plus nine, plus nine into one point six into ten raise to minus nineteen. तो कैसे लिखोगे, वन पॉइंट सिक्स नाइन गए तो माइनस दस रहेंगे। यहाँ पे टेरा मतलब twelve, one point six into ten raise to minus nineteen, तो मेरे ख्याल से सात रहते ओनली, माइनस सात। बात समझ में आ रही है ना, ये कन्वर्जन है, बाकी दूसरा कुछ नहीं है, इसमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो कॉन्सेप्ट ऑफ पोटेंशियल पढ़ेंगे हम लोग, इसको नोट डाउन कर सकते हैं आप लोग, करना है तो भैया आपकी मर्जी। बाद में हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कॉन्सेप्ट ऑफ पोटेंशियल। क्या करेंगे भैया, कॉन्सेप्ट ऑफ पोटेंशियल क्या होता है। तो आपको Potential Energy तो पता है, बस उसी को निकालना है भैया। जो Potential Energy हमने क्यू चार्ज यहां से ओ माना था, यहां पे हमने बी पॉइंट माना था, ये पॉजिटिव चार्ज है, और इसको आ, अच्छा ए मानेंगे, और यहां पे इसका डिस्टेंस are to मान रहे थे ना, इसका डिस्टेंस आर वन मान रहे हैं, और इसको लेके आना भैया या बी तक यहां से, और इसका जो पोटें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ये था, सही है भैया। तो यहां पे जो Potential Energy जो मिलेगी हम लोगों को आर दूरी पे, याद है ना, अरे एक को इन्फिनाइट पे माना था तो इसको आर, are to को आर माना था, तब हम लोगों ने ये जो Potential Energy है जो मिली है हम लोगों को वो है one by four pi epsilon naught. ये Potential Energy हम लोगों को जो मिल रही है वो है यहाँ पे क्यू के कारण, दूसरा चार्ज है क्यू नॉट और डिस्टेंस आर, ये Potential Energy मिली है। शायद मेरे ख्याल से आपके बुक्स में आर आर डबल आ गया तो उसको मान लेना है कि ये गलत है, ठीक है ना। आपके इसमें यहाँ पे भी आर लिखा है, वो प्रिंट मिस्टेक है, गलत नहीं बता सकता हम। <laughs> तो पोटेंशियल डिस्टेंस ऑफ आर पे रखा है, और ये जो दूसरा पॉइंट है ये कहां माना था, इन्फिनाइट पे, आर वन को इन्फिनाइट पे माना था, याद है ना भैया, ठीक है ना। तो चलो हम लोग एक काम करते यार, कि इन चार्ज को हम लोग ने क्या अलग नाम देते हैं। जैसे कि यहां पे लिखना है कि ये जो चार्ज है, इस चार्ज को जो भी Q1 मानना है और इसको Q2 मानना है, ऐसा कहना है उनका, ठीक है ना। और ये जो दूरी है दोनों के बीच में की वो R है, ठीक है। तो इसके कारण जो Potential Energy होगी इस पॉइंट पे, तो हम लोग लिख सकते हैं इसी को one by four pi epsilon, Q को हमने Q1 माना है, वहां पे Q नॉट को Q2, देखो Q1 को Q माना है, Q नॉट को लेके आ गए हैं हम यहाँ पे। तो ये तो हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught, अच्छी बात है sir, Q by R into Q two, सही होगा, कोई टेंशन नहीं भैया, Q1 लिखो यहाँ पे। या यदि ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक ब्रैकेट ऐसा भी कर सकते हैं, दोनों का मतलब अरे मल्टीप्लिकेशन तो है Q1 Q2, लेकिन हम लोग पोटेंशियल निकालने वाले कैसे बात करते हैं। यहां पे Q2 बाय आर, Q1 को बाहर निकालो, क्या फर्क है भैया इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में कुछ फर्क नहीं है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन चार गुना पांच, पांच गुना चार सेम आने वाला है, बीसी आने वाला है, सबको पता है, इसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन भैया ये जो क्वांटिटी है ना, ये, ये जो दिख रही है ये पोटेंशियल है। कैसे मैं बता देता हूं आप लोगों को, देखो वह पोटेंशियल का एक्चुअल में फार्मूला बेसिकली ग्यारहवीं में पढ़ा होगा, वर्क अपॉन चार्ज, सही है भैया। तो work is equal to potential into charge, potential into charge, अरे वही तो बोल रहा हूं ना, देखो ये होगा फिर पोटेंशियल, और work in the form of potential energy है, तो potential energy is equal to potential into charge, potential into charge. तो ऐसा लग रहा है कि ये potential into charge, potential into charge ही है। देखो ना, ये पोटेंशियल का फार्मूला मिल रहा है, इसका मतलब ये भैया पोटेंशियल, ये आर दूरी पे इस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होगा, अरे इसके कारण इस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होगा, चार्ज Q2 पे कितना पोटेंशियल होगा, किसी ने पूछ लेते हैं तो आप लोग लिख सकते हैं यहाँ पे पोटेंशियल मिल रहा है one by four pi epsilon naught Q by R, ये जो ब्रैकेट है पोटेंशियल मिल रहा है, ये क्वांटिटी से पता लग रहा है हम लोगों को, ठीक है, कोई टेंशन नहीं होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो यहां पे आर दूरी पे जो भी इस लोकेशन पे जो चार्ज होगा, इस पे पोटेंशियल कितना होगा इस चार्ज के कारण, तो आप लोग बोलेंगे one by four pi epsilon Q by R इतना पोटेंशियल होगा। या किसी ने ऐसे भी बोल सकते हो इस फार्मूले को, तो पोटेंशियल जो है यहां पे ऐसे लिख सकते हो V by R Q one, देखो इसको लिख सकता हूं, या Q2 लिखो इसके लिए, देखो दिख रहा है आपको, इज इक्वल टू ऐसे लिख सकते पोटेंशियल मल्टीप्लाई चार्ज Q1। यहां पे क्या है भैया, ये पोटेंशियल है Q1 का, और ये जो पोटेंशियल है हाँ Q2 का, करेक्ट है ना। पोटेंशियल इनटू चार्ज, ये पोटेंशियल किसका है भैया? Q1 चार्ज का है, और ये पोटेंशियल Q2 चार्ज का पोटेंशियल, मतलब यहां पे जो नहीं इसका नाम लेना है, यहां पे Q1 नहीं ना तो Q1 का पोटेंशियल, यहां पे कौन नहीं है Q2 ऑब्सेंट है तो Q2 का पोटेंशियल है। ये आप लोगों को यहां पे बताना पड़ेगा कि आर दूरी पे रखने से Q1 का और Q2 का ये पोटेंशियल है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ाओ सर कि यहां पे हम लोग ने क्या जो Potential Energy बोल रहे हैं, तो इस Potential Energy से इससे ये जो potential energy, electric potential energy कौन सी है भैया ये, लेकिन Electric Potential Energy क्या लिखूं मैं यहां पे, पोटेंशियल है ये, मल्टीप्लाई सर ये चार्ज लग रहा है हम लोगों को, देखो ये चार्ज है, लग रहा है कि नहीं, पोटेंशियल, देखो ये Electric Potential Energy है, ओके ये पोटेंशियल है due to the charge Q1 Q2 जो भी बोलना है। देखो यहां पे चार्ज वन के लिए, ये चार्ज टू के लिए, मल्टीप्लाई चार्ज दिख रहा है यहां पे, सही है। तो यहां पे पोटेंशियल के लिए यू सिंबल इस्तेमाल करते हैं हम लोग, सभी को पता है कि हम लोगों को पोटेंशियल निकाल, तो यू इसके लिए वी इस्तेमाल करेंगे और ये क्यू। मुझे पोटेंशियल निकालना है तो सीधी बात नो बकवास, <laughs> सीधी बात नो बकवास, तो पोटेंशियल इज इक्वल टू ये यू डिवाइडेड बाय क्यू। मतलब किसी ने कहा दिया कि पोटेंशियल क्या है, तो potential energy per unit positive charge, या पर यूनिट चार्ज भी कहा तो पॉजिटिव चार्ज क्यों कहते हैं, क्यू नॉट लिखो भी, अगर यूनिट पॉजिटिव चार्ज कहना तो क्यू नॉट लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भैया हम लोग है ना पोटेंशियल किसी पॉइंट का नहीं निकालते, हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं। क्या क्या निकाल रहे हैं? पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं? पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं। तो हमने ये चार्ज को Q2 को यहां से यहां तक उठा के लाया है, कहीं से इन्फिनाइट से, तो यहां जो पोटेंशियल है वो V1 मानना पड़ेगा और यहां का पोटेंशियल V2। मुझे बताओ पोटेंशियल कहां का ज्यादा है, यहां का? भैया यहां से यहां पोटेंशियल, ये चार्ज इसके ऊपर पोटेंशियल लगा रहा है, तो ये दूर है, ये Q2 दूर है, तो यहां पोटेंशियल कम होगा, तो डिफरेंस कैसे निकालोगे? V2 माइनस V1। बात समझ में आ रही है? अरे भैया ये पोटेंशियल ज्यादा में से कम माइनस करना पड़ेगा कि नहीं आप लोगों को? समझो कंसीडर पहले यहां चार्ज था तो इसको V2 बोलेंगे, सॉरी V1 बोलेंगे और इसको V2 बोलेंगे। पोटेंशियल डिफरेंस निकालना पड़ेगा ना मुझे, किसी पॉइंट का पोटेंशियल निकालना पॉसिबल नहीं है, पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हैं हम लोग। हाँ वो बात अलग है कि हम लोग आर्बिट्री वैल्यू मानते हैं, कहीं पे इन्फिनाइट पे लेके जाओ, उस आर दूरी पे जो चार्ज रखा है वो इन्फिनाइट पे, इसलिए उसकी Potential Energy इन्फिनाइट है, या सॉरी Potential Energy जीरो होगी, ऐसे मानते हैं हम लोग।
लेकिन ऐसा कुछ खरा नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं कि वहां पे पोटेंशियल जीरो ही होगा, ये कोई बात नहीं। बात समझ में आ रही है? तो फार्मूला क्या है मेरे पास, U, तो ये U2 माइनस U1, देखो यही फार्मूला है, डिवाइड बाय चार्ज। चार्ज तो वही है ना भैया, वही चार्ज को लेके आ रहे हैं ना आप लोग, बोलेंगे चार्ज Q1 Q2 डालो सर, अरे क्यों भैया, वही चार्ज Q2 को ही लेके आ रहा हूं मैं। ये बात समझ में आ रही है? मुझे बताओ ये जो पोटेंशियल ये चेंज इन वर्क डन है, चेंज कर रहे वर्क को बढ़ा, देखो ऐसे ऐसे वर्क कर रहे तो चेंज वर्क कर रहे डिवाइड बाय, ये भी फार्मूला सही यार। बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए हम लोग ने क्या हमेशा चेंज इन पोटेंशियल लिख सकते हैं, change in work upon charge, unit positive charge ऐसे भी लिखते हैं, जो कि मैंने फार्मूला ऑलरेडी लिखा था। समझ में आ रहा है भैया कुछ? ऑल इज वेल है, ठीक है। हम लोग ने क्या रिलेशन बिटवीन देखेंगे आप, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल का रिलेशन क्या आ रहा है। अब देखेंगे हम लोग relation between electric field, electric field का सिंबल भैया ये और पोटेंशियल का ये सिंबल, इन दोनों में क्या रिलेशंस है, एंड इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों में रिलेशन निकालना है, बस निकालेंगे धीमे धीमे हर चीज। आप लोगों को भैया पोटेंशियल का फार्मूला तो पता है, वर्क अपॉन चार्ज होता है, लेकिन यहां पे हम चार्ज को Q नॉट को वन मानते हैं तो V is equal to W B आ सकता है, चेंज रहा तो dV dW आएगा बस। अरे भैया यूनिट पॉजिटिव चार्ज मतलब वन कूलम, तो कभी कभी नहीं दिखाई देता तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं आप लोगों को, ठीक है। अब देखो ये जो Q पॉजिटिव चार्ज है, ये चार्ज को मैं ओ मतलब यहां से यहां इधर लेके आ रहा हूं, एक पहले क्या करेंगे, यहां से यहां लेके आ रहा हूं, चार्ज से यहां से यहां पॉजिटिव चार्ज को लेके आ रहा हूं। आपको पता है यम से एन लेके आना है, मतलब वेरी स्मॉल डिस्टेंस होगा उसका। बात समझ में आ रही है? मतलब यहां पे मैं कर रहा हूं वर्क, क्या कर रहा हूं भैया, वर्क, और वर्क होगा minus F into D X. अरे वर्क तो पता है ना भैया, फोर्स इंटू डिस्टेंस। माइनस क्यों? क्योंकि मेरा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इधर है और मैं वर्क कर रहा हूं इधर, dx इधर कर रहा हूं। और इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन आपको पता है ना, पॉजिटिव चार्ज रहा तो इलेक्ट्रिक फील्ड अवे रहती है, निगेटिव चार्ज रहा, निगेटिव चार्ज रहा तो इनवर्ड होती है, पता है ना आप लोगों को, ये ये चीजें पता होना चाहिए। माइनस समझ में आ रहा है, अच्छी बात है। सर फोर्स, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या relation, force per unit charge है, तो फोर्स के जगह पे E इंटू क्यू लिख दूं, यहां पे लिखो भैया माइनस ई क्यू डी एक्स। आपको क्यों नहीं दिखाई दे रहा है यहां पे, क्यों भैया? क्योंकि यूनिट पॉजिटिव चार्ज है और यूनिट पॉजिटिव चार्ज की वैल्यू वन होती है, तो Q naught is equal to one, तो माइनस ई डी एक्स होगा। आपके बुक्स के हिसाब से आपको कुछ चीजें दिखाई नहीं दे रही है, क्यों नहीं दिखाई दे रही है समझ में आ रहा है, क्यू नॉट की वैल्यू वन है।
क्या यही इक्वेशन आपके बुक्स में है भैया? समझ में आ रहा है? देखो अब अगर मैं ये भी रख दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसको ला के रखेंगे यहां तो इसको पोटेंशियल कहेंगे आप लोग। मतलब बता देता हूं, मैं रफली बता रहा हूं आप लोगों को इधर, ठीक है। अगर मैं इधर रख दूं इसको कि डी डब्ल्यू को भी रख सकता हूं minus E Q naught into D x, अगर इसको इधर ला लूं पर यूनिट है ना, minus E into D x. इसको क्या बोलते हैं पता है आप लोगों को? Work upon charge is a potential. मैंने अभी बोला ना, पोटेंशियल मतलब वर्क अपॉन चार्ज होता है, वही तो वर्क अपॉन चार्ज है, लेकिन ये चेंज इन वर्क है इसलिए चेंज इन पोटेंशियल। तो क्या मैं यहां पे इसी इक्वेशन की जगह मतलब ये रख दूं तो इसी को मैं यहां पे कुछ नहीं है, मतलब यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, और इसको कहेंगे हम लोग change in potential energy. Work upon unit positive charge को हम चेंज इन Potential Energy आपके बुक्स में दिया है, is equal to minus E into D x. मुझे ई निकालना है तो minus D V by D x निकाल सकता हूं। भैया कुछ लोग इसको, इसका देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ई मिला है सर, इलेक्ट्रिक फील्ड मिली, वाह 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 वाह, इलेक्ट्रिक फील्ड मिली है। Electric Potential, हाँ Electric Potential, इसको Electric Potential कहा जाता है भैया। डीएक्स का मतलब होता है पोटेंशियल ग्रेडियंट कहा जाता है। कभी भी ध्यान रखना है, किसी भी टर्म्स को डिवाइडेड बाय डिस्टेंस करोगे, लेंथ करोगे तो ग्रेडियंट वर्ड लगाना है, मतलब प्रेशर ग्रेडियंट। देखो change in pressure gradient, velocity gradient, ये मतलब डिवाइडेड बाय एक्स लगाने से, डिस्टेंस लगाने से वो ग्रेडियंट वर्ड बन जाता है, इतना ध्यान रखना है। अब देखेंगे एंड में हम लोग पोटेंशियल, zero potential क्या है, इसको थोड़ा सा समझना बहुत जरूरी है। zero potential क्या होता है? ये zero potential एक आर्बिट्री वैल्यू है, कोई पक्की नहीं है ना फिक्स है। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं भैया, अर्थ को जीरो मानते हैं। इलेक्ट्रिक सर्किट में पता है ना, हम लोग अर्थिंग किए, पूछते हैं कि नहीं आप लोगों को, अगर आपका सीपी मतलब कंप्यूटर कंप्यूटर कुछ लगाना है इलेक्ट्रिक डिवाइस, तो पूछते हैं भैया क्या आपके घर में अर्थिंग की वाली है, तो उसको ग्राउंड को जीरो मानते हैं। बात समझ में आ रही है? वैसे जीरो कोई पॉइंट नहीं है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, किसी के रेफरेंस में, किसी के रेफरेंस में पोटेंशियल निकालते हैं, किसी के रेफरेंस में। जैसे कि हम लोगों ने यहां पे पॉजिटिव क्यू चार्ज माना है और ये पॉजिटिव क्यू चार्ज माना है, क्यू नॉट को हमने रेफरेंस मान के चलते, दो पॉइंट का रेफरेंस होता है। किसी पॉइंट की पोटेंशियल निकालने से हम लोगों ने क्या किया, फिर मैंने बोला यार डिफरेंस निकालना है, तो हम लोग डिफरेंस निकाल सकते हैं, किसी पॉइंट का पोटेंशियल नहीं निकाल सकते।
मतलब किसी के रेफरेंस से निकालना पड़ेगा। ये दो पॉइंट है। मैंने क्या किया, मैंने बोला एक काम करते हैं, हम लोगों को यहां पे ये बी लिया था और ए, तो इस पॉइंट को क्या करते हैं हम लोग, इतना दूर लेके जाएंगे कि r is equal to infinity. अब वो r infinity पे लेके गए तो वहां का पोटेंशियल आप लोगों को जीरो मिलेगा। आप बोलेंगे सर कैसे, पोटेंशियल का तो फार्मूला सबको पता है, one by four pi epsilon naught Q है ना, डिवाइडेड बाय आर. आर को इन्फिनाइट रखो तो यहां इन्फिनाइट रखे तो ये पोटेंशियल वन बाय इंफिनिटी जीरो मिलता है। समझ में आ रहा है कुछ, समझ में आ रहा है ना? मतलब ये पॉइंट को हम लोग इन्फिनाइट पे लेके जाते हैं और उसको zero potential मानते हैं। एक्चुअल में कोई zero potential कोई चीज पे नहीं हो सकता है, समझे क्या? लेकिन मुझे किसी पॉइंट का पोटेंशियल, बी पॉइंट का पोटेंशियल निकालना है तो वो रेफरेंस में लेना पड़ता है ना, तो एक पॉइंट को जीरो मानना पड़ेगा ताकि हम लोग उस पॉइंट पे पोटेंशियल निकाल पाए। तो इसीलिए भैया हम लोग निकालते थे ना V2 two minus we one, अभी जो निकाला था, तो हम लोग क्या करते हैं कि इस पॉइंट का पोटेंशियल V1 का जीरो मानेंगे, तब हम लोगों को V2 का पोटेंशियल, मतलब यहां पे V1 है और यहां पे V2 potential है, तो इसका डिफरेंस निकाल पा रहे थे हम लोग। क्या कर रहे थे, V2 minus we one, बराबर है कि नहीं, जो निकाल रहे थे हम one by four pi epsilon naught, बराबर है Q, Q naught, ऐसे निकाला था, याद है होगा आप लोगों को भैया, ये निकाला था। देखो तो किसी ये पोटेंशियल डिफरेंस निकाल पा रहे थे, मुझे एक पॉइंट पे पोटेंशियल, बी पॉइंट का पोटेंशियल निकालना है, तो सिंपल मैंने क्या V1 को जीरो माना, तो R1 को देखो यहां पे V1 zero हो रहा है, क्यों? क्योंकि R1 infinite पे है। तो आप लोग निकाल पा रहे कि नहीं? देखो आप, देखो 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 देखो, B पॉइंट का पोटेंशियल, V2 B point का पोटेंशियल Q, Q not, और यहां पे वन बाय, क्योंकि R2 अब बन रहा है, ये जो R2 है ना, ये R2 को हमने R माना है, तो ये हो रहा था, तो V2 का पोटेंशियल मिल रहा है भैया one by four pi epsilon naught Q, Q naught by R, खत्म किस्सा। ये Potential Energy निकालिए, सॉरी ये Potential Energy है, हम लोग पोटेंशियल निकालना चाहते तो डिवाइडेड बाय क्यू नॉट रखना पड़ेगा, ये मर जाएगा, तो ये होगा भैया, इसको क्यू नॉट करो, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, ठीक है ना, इसको भी क्यू नॉट, क्योंकि ये वर्क है, ये Potential Energy होगी, है ना, डिवाइडेड बाय चार्ज करेंगे, देखो पोटेंशियल नहीं मल्टीप्लाई चार्ज ना, वर्क क्या है, पोटेंशियल, वर्क अपॉन चार्ज, हाँ तो पोटेंशियल इंटू चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये potential energy by charge is equal to the potential, बराबर है ना, करेक्ट है, ओके। तो ये होगा, थोड़ा सा यहां पे कंफ्यूजन मत करना, ठीक है ना। ये हम लोग पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे थे, Potential Energy, ठीक है, by charge is equal to potential. सही है, सही है, सही है, पकड़े, डिवाइड बाय चार्ज करो, बस हो जाएगा पोटेंशियल। तो ये था भैया किसी पॉइंट पे पोटेंशियल निकालना, तो एक पॉइंट को हमको जीरो, zero potential मानना पड़ेगा, वो आर्बिट्री है, ये कोई फिक्स नहीं है भैया, इन्फिनाइट पे लेके जा रहे। तो ये था भैया पोटेंशियल का डिटेल में 8.3 पॉइंट को मैंने कर दिया खत्म। कल 8.4 पढ़ेंगे हम लोग, उसके लिए बहुत डिटेल में लेक्चर्स आने वाले हैं, तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहना है, शेयर करते रहना है ज्यादा से ज्यादा, ताकि सभी महाराष्ट्रियन बच्चों को सही कॉन्सेप्ट को हम लोग देने की कोशिश करते हैं यार। चलो thank you and best luck for your study.